Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में आप और हम स्टडी करने वाले हैं आज Toru Dutt की Poem Our Casuarina Tree। देखिए, अवर आप जानते ही हैं, अवर का मतलब होता है हमारा, और कैजुरिना एक ट्री का नाम है जिसे हम अभी समझेंगे। पहले अवर जहाँ वर्ड आ जाता है ना, वहाँ फीलिंग्स आ जाती हैं। तो ये जो Poem है फीलिंग्स से भरी हुई है। देखिए किस तरीके से Casuarina जो है उसे तीन नाम से और जाना जाता है, सी ओक, ऑस्ट्रेलियन पाइन और नेटिव पाइन। ये यूजुअली ऑस्ट्रेलिया में, the Indian subcontinent, South East Asia, island of the western Pacific Ocean and eastern Africa में देखा जाता है। पाइन होता है ये ना। और इसकी जो आगे आपको फोटो दिखाएंगे हम, इसकी जो शाखाएं होती है ना वो इस तरीके से होती है जैसे घोड़े की पूंछ होती है नीचे की तरफ लटकी हुई, इस तरीके से होती है। और ये जो Poem है, इस Poem का बेस कैसे है Casuarina, वो देख लीजिए। ये जो Poem है, ये जो हमारी पोइटेस है उनके चाइल्डहुड होम इंडिया में उनके गार्डन के अंदर था। उनके जो होम गार्डन था ना, उसके अंदर ये पेड़ लगा हुआ था। और इस पेड़ के नीचे ये जो हमारी पोइटेस हैं ये अपने सिबलिंग्स के साथ में खेला करती थी, इनके भाई बहन के साथ खेला करती थी। ये जब Poem लिखी गई उस समय तक Toru Dutt के भाई बहन जो थे वो इस दुनिया में नहीं रहे थे। तो ये Poem बेसिकली आप कह सकते हैं कि पास्ट की जो मेमोरीज है ना उनसे रिलेटेड है, यानी पूरी तरह से पास्ट मेमोरीज को डेडिकेट की गई है ये Poem. तो आपको सेटिंग तो पता चल गई है कि Poem जो है वो पोइट के चाइल्डहुड होम इंडिया से रिलेट करती है। Toru Dutt की फैमिली पहले इंडिया में ही रहा करती थी, लेकिन कुछ कारण की वजह से वो लोग अब्रोड शिफ्ट हो गए थे, पूरी फैमिली अब्रोड शिफ्ट हो गई थी। और इनके जो सिबलिंग्स थे, भाई बहन जो है वो एक्सपायर हो गए थे बहुत छोटी उम्र में। Toru Dutt खुद भी बहुत छोटी सी उम्र में ही एक्सपायर हो गई थी। तो इन्हें जॉन कीट्स के साथ भी रिलेट कर देते हैं। इनके बहुत सारे एस्पेक्ट्स जो है ना जॉन कीट्स के साथ भी रिलेट होते हैं। जैसे जॉन कीट्स नेचर पोइट्री पर ज़्यादा जोर देते थे, तो ये भी नेचर पोइट्री ज़्यादा लिखा करती थी। लेकिन Toru Dutt की पोएम्स के अंदर आपको एक क्वालिटी मिलेगी, वो क्या है? मेमोरीज, उनकी यादें। और वो भी किससे जुड़ी हुई? इंडिया से। यानी इनका इंडिया के लिए जो लव है ना वो Poem में आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, Line by line स्टडी करते हैं हमारी Poem को, क्योंकि हमें रेफरेंस टू द कंटेक्स्ट भी करना है, हमें क्वेश्चन आंसर्स भी करने हैं, तो उसके लिए Poem को समझना बहुत ज़रूरी है। तो आपको कंसंट्रेशन के साथ में टाइम देना है और वीडियो पर लास्ट तक मेरे साथ बने रहना है। चलिए poetic device भी करेंगे, है ना। Like a huge python, python सांप की एक प्रजाति है, अजगर जिसको बोलते हैं। Winding round and round the rugged trunk indented deep with scar up to its very summit near the star. देखिए कुछ इस तरीके से जो है लिपटी हुई हैं, उसकी जो राउंड राउंड जो है वो पूरे तने के ऊपर इसकी जो शाखाएं हैं वो लिपट गई हैं। रग्ड ट्रंक, जो ट्रंक है वो भी कैसा हो गया, रग्ड है। रग्ड आप जानते हैं, रफ, अनइवन, ठीक है।
इंडेंटेड यानी डेंट पड़े हुए हैं उसके ऊपर, यानी जो सतह है ना वो एकदम समान नहीं है, बिल्कुल उबड़ खाबड़ सी है। डीप विद स्कार, स्कार्स हैं पूरे तने के ऊपर, यानी बहुत भारी भरकम सा पेड़ है। उसकी शाखाएं जो इस तरीके से लिपटी हुई हैं जैसे कि मोटा अजगर लिपटा हो जैसे। अप टू इट्स वेरी, इतना ऊंचा, इतना ऊंचा है, ऐसा लग रहा है जैसे कि सितारों को छू लेगा, इतना भारी भरकम पेड़ है। अब ये जो सीन है ये उस पेड़ का डिस्क्रिप्शन है जिसकी बात Toru Dutt यहाँ कर रही हैं, जिसे आप Casuarina Tree बोल रहे हैं। ये Casuarina Tree उनके कहाँ लगा हुआ है? होम गार्डन में, उनके घर का जो गार्डन है ना उसमें लगा हुआ है। और वहाँ पर यूजुअली ये बच्चे लोग खेला करते थे। Toru Dutt अपने भाई बहनों के साथ खेला करती थी। ठीक है, तो यहाँ तक हमने कर लिया। इसकी poetic device देखेंगे सबसे पहले। देखिए सिमली यहाँ आया है क्योंकि इसने यहाँ कंपैरिजन किया है। ओके, अब कंपैरिजन कैसे किया है देखो, पाइथन के साथ में, लाइक वर्ड पहले शुरू में दे दिया, लाइक अ ह्यूज पाइथन। तो सिमली है इसके अंदर, इतने से में ही आपको देखने को मिल गई सिमली। फर्स्ट लाइन को जैसे ही आपने पढ़ा ना, आपको poetic device जो है सामने आ गई। एंजाबमेंट, जहाँ लाइन खत्म नहीं हो रही हो और कंटिन्यू हो रही हो वहाँ आपको एंजाबमेंट लिखना ही है। चलिए आगे चलते हैं। A creeper climbs in whose embraces bound no other tree could live. कि इतना मतलब क्रीपर, क्रीपर का मतलब होता है ऊपर जो लताएं चढ़ती हैं, जो बिना सहारे के ऊपर नहीं चढ़ सकती है, लताएं जिनको बोलते हैं। एक क्रीपर ऐसा प्लांट जो सहारा लेकर चढ़ता है, तो क्रीपर जो है ना, इसकी लताएं जो है वो इस तरीके से इसको जकड़े हुए हैं। एम्ब्रेसेस करने का मतलब हो जाता है hold closely in one's, one's arm, बहुत एकदम लपेट लेना अपने में, इतना टाइटली लपेट रखा है अपने आप को कि अगर किसी और ट्री को इस तरीके से लपेट रखा हो ना तो no other tree could live, कोई और पेड़ जिंदा भी नहीं रह सकता। इतना ज़्यादा टाइटली जो है इसको लपेट रखा है इसकी लताओं ने। अब देखो यहाँ पर ये जो है ना आपको देखने को मिल रही होंगी, वैसे एकदम जो कहते हैं ना रियल पिक्चर वो नहीं है ये, ये आपके सामने सिर्फ एक छोटा सा सीन हमने दिखाने की कोशिश करी है कि इसकी जो इस तरीके से झुक जाती हैं लताएं जो हैं और वो पेड़ को पूरा, पूरे तने को पूरी तरीके से कवर कर लेती हैं। देखिए poetic device personification है यहाँ, किस लिए? क्योंकि क्रीपर वर्ड होना, ये क्रीपर वर्ड है ना, the creeper is described as having embraces attributing human like qualities. Human like qualities ही होगी ना द क्रीपर, यानी जो लताएं हैं वो इस तरीके से पूरे तरीके से मतलब पेड़ को जकड़ लिए हैं कि किसी और पेड़ को अगर जकड़ लें तो वो जिंदा भी नहीं रह सकता, इतना ज़्यादा कस कर रखा है उसको। तो कसकर यानी ये जो अपने क्लोजली होल्ड कर लेना होता है अपनी आर्म्स में, ये ह्यूमन लाइक क्वालिटी है। So here is personification and enjambment देखने को मिल रहा है बिकॉज लाइन खत्म नहीं हुई है, नेक्स्ट पे मूव कर रही है।
अब बट गैलेंटली, गैलेंटली का मतलब क्या है? गैलेंटली जो है उसका मतलब होता है, मतलब एक ब्रेव आप कह सकते हैं। हाँ, द जायंट, जायंट होता है एक राक्षस, दैत्य, वियर्स द स्कार्फ, ऐसे लगता है कि जैसे किसी जायंट ने, किसी दैत्य ने स्कार्फ पहन लिया हो, यानी लताएं जो हैं पूरे तरीके से कवर कर रखी है नीचे तक पेड़ को। ऐसा लग रहा है जैसे कोई दैत्य खड़ा हो, बहुत भारी भरकम, लेकिन स्कार्फ ओढ़ रखा हो, शाल ओढ़ रखा हो या दुपट्टा ओढ़ रखा हो, आप कह सकते हैं। एंड फ्लावर्स आर हंग, और फूल जो है वो लटक रहे हैं। इन क्रिम्सन, क्रिम्सन कलर है यहाँ पर, क्रिम्सन जो है वो क्रिम्सन क्लस्टर, दोनों क्लस्टर यानी चमकीला, क्रिम्सन कलर जो है ना वो रेड रेड कलर होता है, रेड, तो रेड कलर के जो यहाँ है वो फ्लावर्स लटक रहे हैं। ऑल आर, सारे के सारे बाउल्स जो हैं, where on all day are gathered bird and bee, सारे के सारे जो बाउल्स हैं उनके ऊपर फूल आ गए हैं बहुत अच्छे से। वहाँ पूरा दिन बर्ड और बी, मक्खियाँ और पक्षी जो हैं वो रहते हैं, मतलब उसको घेरे रहते हैं, क्योंकि फूल है तो फूलों पर पक्षी भी आसपास घूमते रहते हैं, बैठते रहते हैं और बीज भी आती जाती रहती हैं। तो इस तरीके से उसने पूरे पेड़ का हमारे सामने सीन रख दिया है। अब हम poetic device देख लेते हैं। Personification and metaphor. How the poet personifies the tree as a gallant giant, gallant giant की तरह, मतलब विशाल दैत्य जो होता है ना उसकी तरीके से, और वो भी स्कार्फ ओढ़े हुए, तो पर्सोनिफिकेशन भी हो गया ना और मेटाफर भी है, क्योंकि for the creeper that winds around the tree ना, कि क्रीपर जो है उसने क्या कर रखा है, that winds around the tree, पूरा का पूरा जो पेड़ है उसके चारों तरफ लिपटा हुआ है। तो पर्सोनिफिकेशन और मेटाफर दोनों के दोनों poetic device यहाँ पर आ रही हैं। अब इसके साथ एंजाबमेंट भी है। एंजाबमेंट तो आप नोटिस कर ही लेंगे कि लाइन कंटिन्यू होती है तो वो एंजाबमेंट है। नेक्स्ट देखिए, एंड ऑफ, ऑफ्ट ऑफन से लिया है। At nights the garden overflows with one sweet song that seems to have no close, sung darkling from our tree while man repose. अब देखो आपको थोड़ा सा हैरानी करेगा ये वाला वर्ड कि with one sweet song that seems to have no close, it means night का टाइम है और आपको पेड़ में से संगीत सुनाई दे रहा है। अब इसका मतलब क्या है? एक्चुअली नाइट टाइम में क्या होता है, जहाँ पेड़ पौधे होते हैं ना, वहाँ पर दिन वाले जो पक्षी हैं वो तो चले जाते हैं, वो तो मतलब ये समझ लीजिए कहीं ना कहीं अपने घोंसले में जाकर बैठ जाते हैं, लेकिन छोटे-छोटे कीट, छोटे-छोटे जीव जंतु, कुछ ना कुछ ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो पेड़ की, अ, नीचे, अ, जड़ों के आसपास भी होते हैं, पेड़ के तने के आसपास होते हैं, पत्तियों पर बैठे होते हैं, जो अलग, अलग सी चर्पिंग करते रहते हैं, अलग सा साउंड क्रिएट करते रहते हैं। और वो जो साउंड है ना, वही साउंड जो है यहाँ स्वीट सॉन्ग बताया है कि रात के अंदर भी गार्डन के अंदर ओवरफ्लो रहता है म्यूजिक। क्यों? क्योंकि वो पेड़ है और वो पेड़ जो है वो बहुत सारे बर्ड्स, बहुत सारे बीज, और बहुत सारे इंसेक्ट्स जो होते हैं उनका होम है, है ना। ठीक है, चलिए poetic device देख लीजिए। Alliteration is here. Alliteration बहुत ईजी है, आप जानते हैं, देख लेते हैं एक बार। The repetition of consonant sound at the beginning of the word is used to create rhythm and mood. For example, sweet song that seems to have no close. Here the repetition of S consonant is alliteration, है ना। एस कॉन्सोनेंट जो है रिपीट हुआ है, सो हियर इज एलिट्रेशन। एंजाइमेंट आपको देखने को मिल ही रहा है बार बार। आगे मूव करते हैं। When first my casement is wide open through, casement यानी विंडो, खिड़की। When first my casement is wide open thrown at dawn my eyes delighted on it rest, कि जब बिल्कुल शुरुआत में सुबह सुबह जब मैं अपनी खिड़की खोलती हूँ ना, सुबह जब होती है dawn time, at sorry my eyes delighted on it rest, कि मेरी आंखें जो हैं वो बहुत डिलाइटेड फील करती हैं जब मैं इस पेड़ को देखती हूँ। तो देखिए poetic device इमेजरी है यहाँ पे, इसे समझाने की ज़रूरत नहीं है। चलते हैं, थोड़ा Poem बड़ी है तो जहाँ पे लगेगा ना कि उसको क्लियर करना ज़रूरी है वहाँ हम उसे बता देंगे आपको अच्छे तरीके से। इमेजरी जहाँ इमेज आपके सामने क्रिएट हो जाए। आगे देखिए, sometimes and most in winter on its crest a grey baboon. Baboon क्या होते हैं? ये होते हैं लंगूर, लंगूर को बोलते हैं बबून। सिट्स स्टैचू लाइक अलोन। कई बार क्या होता है विंटर टाइम के अंदर ग्रे कलर के बबून आकर बैठ जाते हैं, ऐसे जैसे स्टैचू बैठा हो, बिल्कुल अकेला आकर बैठ जाता है। और वॉचिंग द सनराइज, और वो सनराइज को देखा करते हैं, विंटर टाइम में आकर बैठते हैं। और वहीं कहीं लोअर जो इसकी बाउल्स हैं उनके ऊपर इनकी जो ऑफ स्प्रिंग्स हैं, इनके जो बच्चे हैं वो आकर बैठ जाते हैं। वो क्या करते हैं, प्ले करने लगते हैं, leap and play. Leap means jump करना, क्योंकि ये जो प्रजाति होती है बंदरों की प्रजाति होती है और इनका जो इंजॉयमेंट है वो कूदना खेलना ही होता है। तो ये यहाँ पर बताना क्या चाह रही है कि ट्री जो है ना, ट्री वो किस चीज़ का सिंबल है? ट्री सिंबल है लाइफ का, कि ट्री के ऊपर देखिए आप कितनी लाइफ जो है वो डिपेंड है। हम ह्यूमन बींग्स डिपेंड हैं, एनिमल्स डिपेंड हैं, इंसेक्ट्स डिपेंड हैं, हाँ, और बर्ड्स वगैरह जो है वो भी डिपेंड है। तो बर्ड जो हम ट्री जो है वो क्या है, सोर्स ऑफ लाइफ है। ओके, तो यहाँ उसे क्या याद आ रहा है, ज़िंदगी याद आ रही है अपने भाई बहनों की जो उसने बिताई है। तो ये पोइट जो होते हैं ना, ये बहुत ही लर्नेड होते हैं। इन ये लोग शब्दों के साथ में ऐसा खेल खेलते हैं कि मतलब पोइट्री अपने आप में एक सोर्स होता है जो आपको एंजॉयमेंट देता है। ये लोग ऐसा वर्ड प्ले करते हैं कि रीडर जो है वो बंधा रहे उससे, ठीक है।
चलिए अब हम आगे मूव करते हैं। And far and near kokilas hail the day, और बस थोड़ा सा दूर या नज़दीक आप समझ लीजिए वहाँ कोकिलाज भी होती हैं। कोयल, हाँ कोकिलाज मीन्स कोयल। Hail the day, hail the day का मतलब, हेल का करने का मतलब होता है स्मॉल, अ, जो होती है ना, अ, बॉल्स होती हैं, या ये कहिए कि दिन की शुरुआत करती हैं वो, जो कोयल बोलती है दिन की शुरुआत करती है, और उनकी आवाज़ सुनकर, हेल उनकी आवाज़ सुनकर क्या होता है, and their pastures wend our sleepy cows, कि इन सब चीज़ों से क्या होता है, हमारी जो गायें हैं वो उठ जाती हैं। जैसे ही वो अपना दिन की शुरुआत करती हैं, वो अपना म्यूज़िक बजाती हैं या फिर वो अपने साउंड जो है क्रिएट करती हैं, उससे क्या होती है, हमारी सोई हुई जो गायें हैं वो जाग जाती हैं। तो यहाँ पर गायों के लिए भी रेस्ट करने की जगह होती है, पेड़ की छाया, ठीक है, पेड़ की छाया के नीचे जो है वो गायें रेस्ट कर रही हैं, कोकिल, कोकिलाज आती हैं, कोयल आती हैं, वो भी वहाँ उस पर बैठती हैं, जब वो आवाज़ करती हैं तो गायें जो है वो उठ जाती हैं। तो देखिए कितने सारे पशु, कितने सारे जीव जंतु, कितने सारे पक्षी जो हैं वो पेड़ से ही अपना जीवन जो है वो चलाते हैं। अब देखो यहाँ पे इमेजरी आ गई आपके सामने, तो इमेजरी को मुझे नहीं लगता एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, आगे मूव करते हैं। And in the shadow on the broad tank cast, और इसकी परछाई के अंदर, ये जो पेड़ है ना, इसकी परछाई, इसकी जहाँ शेडो पड़ रही है वहाँ पर एक ब्रॉड टैंक है। टैंक तालाब कह सकते हो आप, पानी का कोई भरा हुआ बहुत बड़ा, हो सकता है कि मैन क्रिएटेड हो या फिर नेचुरल हो, एक बहुत ब्रॉड टैंक है। वहाँ पेड़ की छाया में, मतलब पेड़ की छाया पड़ रही है और ब्यूटीफुल वास्ट वाटर लिलीज जो है वहाँ खिले हुए हैं, वो ऐसे लगते हैं जैसे स्नो है, है ना। एंड मास्ट का मतलब गैदर्ड या क्लस्टर आप कह सकते हो। ऐसा लगता है कि जैसे स्नो बिखरी हुई है चारों तरफ, इसकी परछाई पड़ रही है, वाइट कलर के लिलीज खिले हुए हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे वाटर टैंक के अंदर स्नो बिखरी हुई है। तो यहाँ तो सारा क्या हो रहा है अभी तक, नेचर का डिस्क्रिप्शन हो रहा है, पेड़ के बारे में बताया, आसपास के जो माहौल है उसके बारे में बताया है। अब poetic device देख लेते हैं, सिमली, क्योंकि यहाँ भी कंपैरिजन हुआ है, वाटर लिलीज का इन्होंने कंपैरिजन किया है ना लाइक वर्ड के साथ, यू मतलब लाइक वर्ड यूज करते हुए, तो इसके साथ स्नो के साथ, है ना। तो जब लाइक आ जाए, एज आ जाए और कंपैरिजन हो जाए तो हमें सिमली लिख देना है बिना ज़्यादा सोचे समझे। ओके, आगे चलिए। But not because of its magnificence. अब यहाँ Toru Dutt रियल जो बात है ना अपने दिल की, वो करने वाली है। But not because of, because of its means casuarina tree magnificence, it means great beauty and grandeur. क्योंकि जो चीज़ें बताई हैं अभी तक आपको, जो भी डिस्क्राइब किया है, कितना खूबसूरत है ना, आप सुन रहे हैं, आप इमेजिन कर रहे हैं अगर, तो एक सीन बन रहा होगा बहुत सुंदर सा कि बहुत बड़ा प्यारा सा पेड़ है, उसकी छाया है, नीचे पानी है, वाटर लिलीज जो है वहाँ खिली हुई हैं, उस पर बंदर आकर बैठते हैं, उनके बच्चे जो हैं खेलते हैं, नीचे गायें जो हैं बैठी होती हैं, कोकिलाज आती हैं, वो बोलती हैं। तो कितना प्यारा सा सीन बनता है ना, वो सीन जो है वो मैग्निफिकेंसी तो एक कितना ग्रेट ब्यूटी क्रिएट कर रहा है। तो कह रहे हैं नहीं, इस चीज़ के लिए नहीं, dear is the casuarina to my soul. Casuarina सिर्फ इसलिए मुझे याद नहीं आता कि इतना खूबसूरत है, इतनी सारी खूबसूरती को क्रिएट करता है, नहीं, ये मेरी आत्मा में बसा हुआ है। बीनीथ इट, इसके नीचे वी, अब देखो Our Casuarina लिखा था ना, ये अवर जो है वो इस वी से रिलेटेड है। मैंने कहा था ना आपको आगे डिस्क्राइब करूंगी, इसीलिए मैं आपको कहती हूँ कि कंसंट्रेशन के साथ में वीडियो पर लास्ट तक बने रहा कीजिए, क्योंकि बहुत बारीकी होती है Poem के अंदर, बहुत बारीकी होती है हर एक लिटरेरी वर्क के अंदर। अगर आप कंसंट्रेशन के साथ में स्टडी करेंगे ना, हर एक वीडियो से आप डेप्थ निकालेंगे, गहराई निकालेंगे उस वर्क की। वी, आवर, हाँ, ये दोनों वर्ड जो हैं वो इमोशंस से जुड़े हुए हैं, फीलिंग्स से जुड़े हुए हैं। वी हैव प्लेड, खेला करते थे। We means Toru and her siblings, Toru और तोरू के भाई बहन, सगे भाई बहन जो थे तोरू के, वो खेला करते थे। दो ईयर्स में रोल, कि सालों बीत गए। हाँ, मैं इसलिए तुम्हें याद करती हूँ। अब यहाँ सिंबोलिज्म है, Casuarina Tree जो है वो सिंबलाइज किया गया है चेरिश्ड मेमोरीज के साथ में और कंपेनियनशिप के साथ। क्लियर? क्योंकि आगे भी देखिए कंपेनियनशिप की बात हो रही है। ओ sweet companions loved with love intense, कि मेरे बहुत प्यारे साथी, कौन? वो जो मेरे भाई बहन थे, बहुत प्यारे साथी, लव्ड विद लव इंटेंस, जिनको मैं बहुत गहराई से प्यार किया करती थी, फॉर your सेक्स, तुम्हारी वजह से, क्योंकि तुम्हारे नीचे ही तो आकर हम खेला करते थे, तुम्हारी छाया में आकर खेला करते थे। Shall the tree be ever dear, सिर्फ इस वजह से तुम मेरे बहुत डियर हो, बहुत डियर हो, तुम मेरे बहुत करीब हो। यहाँ देखिए हाइपरबोले है, because intense love for the companion exaggerate the emotional attachment ना, so here is hyperbole, intense love को डिस्क्राइब कर रहा है। आगे चलते हैं। Blend with your images it shall arise in memory till the hot tears blind my eyes. और इतना सब याद करके ना आंखों से आंसू आने लगते हैं। हॉट टीयर्स, हॉट वर्ड जो है it is the symbol of emotions. जब फीलिंग होती है ना तो फीलिंग्स के साथ में गर्माहट को जोड़ा जाता है, इमोशंस के साथ में गर्माहट को जोड़ा जाता है, क्योंकि भावनाओं की गर्मी, समझ रहे हैं आप। तो टीयर्स जब आपके आएंगे याद करके किसी को, तो आंसू जो है वो गर्म ही होंगे, ठंडे नहीं होते कभी भी। तो मेरी आंखों में जो है वो गर्म गर्म आंसू आने लगते हैं जब मैं ये सारी इमेजेस जो है मेरे माइंड में आती हैं। देखिए इमेजरी यहाँ पे आ गई है क्योंकि यहाँ टीयर्स की बात की गई है, स्ट्रॉन्ग इमोशंस की बात हो जाती है। सिंबलिज्म और टीयर सिंबल है डेप्थ ऑफ हर इमोशंस। मैंने बताया जैसे आपको। What is that dirge like murmur that I hear like the sea breaking on a shingle beach. Dirge like murmur, sad, mournful, यानी जैसे किसी के मर जाने के ऊपर दुख नहीं व्यक्त करते हैं। तो what is that dirge like murmur, कि क्या है ऐसी जो मुझे सुनाई दे रही है, ऐसी उदासी भरी आवाज़। ऐसा लग रहा है कि जैसे समुद्र की जो लहरें हैं वो समुद्र के पास जो पत्थर पड़े हुए हैं ना, गोल गोल जो पत्थर हैं, उनको तोड़ देंगी। शिंगल्स जो होते हैं, गोल गोल पत्थर होते हैं जो जैसे समुद्र के किनारे पर आपको देखने को मिलते हैं कोस्टल एरिया के अंदर। तो उसकी बात कर रहे हैं कि ऐसी ये जो आवाज़ है ना समुद्र की लहरों की, ये मुझे ऐसे लग रही है जैसे कोई उदासी सी क्रिएट कर रही हो। Why it's so? Because Toru Dutt जो है ना वो किस चीज़ में है, वो इस समय पे याद कर रही है, अपने भाई बहनों को याद कर रही है। वो इस समय कैसे मूड में है, सैडनेस के मूड में है, डिस्पेयर मूड में है, ठीक है। अब इसके अंदर हम poetic device देखें तो सिमली है, क्योंकि like the sea breaking on a shingle beach use किया है ना ये वर्ड, लाइक कंपैरिजन हुआ है ट्री के साउंड का। सो हियर इज सिमली। आगे देखिए, it is the trees lament and, अब देखो ईयरी स्पीच क्या होती है। ईयरी स्पीच का मतलब होता है स्ट्रेंज, मिस्टीरियस। हाँ, स्पीच भाषण आप जानते हैं, मिस्टीरियस भयानक भी कह सकते हो आप, या रहस्य से भरा हुआ भी। ये एक ट्री का विलाप है, जो वृक्ष है, जो पेड़ है, वो भी बोले कि विलाप कर रहा है। इसका मतलब ये जो ट्री था ना, इसके नीचे ये भाई बहन खेला करते थे। अब जब तोरू जो है वो Poem लिख रही है, लेकिन तोरू के जो सिबलिंग्स हैं वो दुनिया में नहीं रहे, तो तोरू जैसे याद कर रही है ना, वैसे ही ये पेड़ भी उनको याद कर रहा है। तो ये विलाप कर रहा है, ऐसा उसको फील हो रहा है Toru Dutt को कि जैसे मैं उन्हें याद कर रही हूँ वैसे तुम भी उसे याद कर रहे हो, मुझे ऐसा लगता है। That haply to the unknown land may reach. और ये जो उदासी है, अब देखो इंडिया में ये कहानी घटी थी, इंडिया के अंदर ये जो फीलिंग्स है जुड़ी थी, और अब Toru Dutt जो है वो अब्रोड आ गई है, बाहर आ गई, दूर आ गई देश से। तो कह रहे अननोन लैंड में रीच, ये जो उदासी है, हम्म, ये जो दुख है, ये कहाँ तक पहुंच गया, अननोन लैंड तक पहुंच गया। कहाँ तक पहुंच गया, अननोन लैंड। अब इसको एक तरह से और रिलेट कर दिया है कि ये जो है ना, हैपली का मतलब था परहैप्स, हो सकता है शायद, कहाँ तक पहुंचा है देखिए आगे देखते हैं। पहले poetic device देख लीजिए, पर्सोनिफिकेशन है यहाँ पे, क्योंकि ट्री का साउंड जो है यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है स्पीच के थ्रू। ट्री स्पीच नहीं दे सकता, तो इसमें मैन लाइक क्वालिटीज दिखा दी, ह्यूमन क्वालिटी दिखा दी, तो इसलिए ये क्या है, पर्सोनिफिकेशन है।
तो इसे आप ध्यान में रख के आगे चलना कि that haply to the unknown land may reach, what unknown बोला है ना, unknown yet well known to the eye of faith, कि याद शायद पेड़ इसलिए करता है कि अब वो लोग जो है वो कहाँ चले गए हैं, अननोन लैंड में चले गए हैं। अब दो तरह से रिलेट हो गया, एक तो तोरू जो है वो अपने देश में नहीं है, वो विदेश आ गई है, तो यहाँ अननोन लैंड तक उदासी उसके साथ आई है। दूसरा ट्री के साथ अगर रिलेट किया है तो ट्री क्या दुख मना रहा है, ट्री ये दुख मना रहा है कि इसकी छाया में, इस पेड़ की छाया के अंदर ये सब खेला करते थे, बच्चे सब खेला करते थे, आज उनमें से एक है बाकी नहीं है। तो ये जो है कहाँ चले गए, ये एक अननोन जगह पे चले गए, और ऐसी अननोन जगह जिसे सिर्फ विश्वास की आंखें देख सकती हैं, क्योंकि भगवान का घर किसी ने देखा नहीं ना, वो तो खाली एक विश्वास की चीज़ है कि भगवान है, दुनिया में होता है और मरने के बाद भगवान के घर जाना है, ये विश्वास की तो चीज़ें हैं। तो दो तरह से रिलेट होती हैं ये। आह, आई हैव हर्ड, पहले एक बार पैराडॉक्स यहाँ देख लीजिए कि poetic device इस लाइन में आया है। पैराडॉक्स है क्योंकि अननोन येट वेल नोन, कि अननोन भी है और वेल नोन भी है, ये दो वर्ड आए ना, ये दोनों वर्ड देखिए पैराडॉक्स क्रिएट कर रहे हैं कि unknown yet well known. The tree being unknown yet well known symbolize faith and belief, है ना, विश्वास की बात हो रही है, एंड इट्स significance, और इसके significance की बात हो रही है। अब आगे चलेंगे हम नेक्स्ट लाइन पे। आ यानी ओ, I have heard that wail far far away in distant land by many a sheltered bay, कि मैंने सुनी है ये दर्द भरी आवाज़, वेल यानी long cry pain of grief, ये दर्द भरी आवाज़ मैंने सुनी है, बहुत दूर तक सुनी है, बहुत दूरी तक, मतलब मैं इतनी दूर निकल आई हूँ, अपना देश छोड़कर विदेश आ गई हूँ, यहाँ तक घाटियों में भी सुनाई, सुनी है मैंने ये, मतलब वो जो दुख है ना मेरे अपनों से बिछड़ने का, वो मेरे साथ यहाँ तक भी आया है। तो यहाँ इमेजरी क्रिएट हो रही है poetic device में। आगे चलते हैं। When slumbered in his cave, the water wrath and the waves gently kissed the classic shore of France or Italy. यानी देखो जो Toru Dutt है वो अपने देश को छोड़कर काफ़ी दूर आ गई है। वो ये कह रही हैं कि यहाँ पर भी मुझे वो दुख जो है वो महसूस होता है। जब कभी मैं समुद्र के किनारे बैठती हूँ या नेचर के क्लोज जाती हूँ तो मुझे वही साउंड या फिर Casuarina Tree को जब मैं देखती हूँ तो मुझे वही यादें जो हैं वो ताज़ा हो जाती हैं। मुझे मतलब ऐसा लगता है कि जैसे यहाँ फ्रांस इटली के अंदर जिस तरह से जहाँ मैं बैठी हूँ इस समय, जो सिनेरियो मेरे सामने है चांद की बिल्कुल छाया के नीचे, ये समझ लीजिए कि यहाँ पर भी मुझे ये सब चीज़ें फील हो रही हैं। यहाँ पर पानी का जो है बहाव है, समुद्र जो है वो तेज़ पानी के बहाव के साथ में आगे बढ़ रहा है, आवाज़ कर रहा है, शोर कर रहा है, उसकी आवाज़ में मुझे सुनाई दे रहा है। पानी की जो लहरें हैं वो इतनी तेज़ उठ रही हैं कि ऐसा लग रहा है कि जैसे वो किसको छू लेंगी, वो क्लासिक शोर को छू लेंगी जो कि फ्रांस और इटली के अंदर है, उसे छू लेंगी। मतलब इन सारी आवाज़ों के अंदर, इन सारे साउंड्स के अंदर मुझे वही सारी चीज़ें जो है वो याद आती हैं जो मैंने मेरे भाई बहनों के साथ में अच्छी अच्छी यादें, जो अच्छे अच्छे दिन जो बिताए हैं वो सब याद आते हैं। When earth lay tranced in a dreamless swoon, कि जब पानी का बहाव तेज होने पर लहरें ऊंची उठती थी ना, और लहरें फ्रांस और इटली के क्लासिक तट को छूकर निकलती थी, जब अर्थ भी बेहोशी में लेटी हुई थी, ये समझिए आपकी अर्थ जो है वो भी बेहोशी में लेटी हुई थी भाई, उस टाइम पे भी मुझे है ना ये सारी की सारी बातें जो है वो याद आया करती थी। Poetic device here is allusion, because यहाँ ना कुछ क्लासिक वर्ड यूज़ किया है, जैसे classic shore of France and Italy ये यूज़ किया है ना, ये रियलिटी में है। तो ऐसे प्लेसेस जैसे एक्सप्लोर करते हैं तो उससे क्या है, एक मतलब कल्चरल सिग्निफिकेंस हमारे सामने आती है। सो हियर इज एल्यूजन, ये भी एक poetic device होती है। आगे मूव करते हैं। And every time the music rose, और हर समय एक म्यूजिक जो है वो पैदा होता है, म्यूजिक जो है वो बनता है। Before mine inner vision rose a form sublime, कि मेरे अंदर का म्यूजिक जो है या मेरे अंदर की जो भावनाएं जो है वो फिर से उठ जाएं, उससे पहले दाई फॉर्म तुम्हारे लिए O tree as in my happy prime I saw thee, कि मेरे खुशी वाले दिन जो मैंने तुम्हारे पास बिताए, मैं उनके लिए मैं डेडिकेट करना चाहूँगी। यानी वो जो दिन मैंने तुम्हारे साथ में बिताए थे, मेरे अपनों ने तुम्हारे साथ में बिताए थे, मैं और मेरे भाई बहनों ने तुम्हारी छाया के नीचे रहकर बिताए थे, मैं उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, उन खुशियों के पलों को ध्यान में रखते हुए मैं तुम्हें एक Poem डेडिकेट करना चाहती हूँ। In my own loved native clime, clime means climate, कि जो मैंने अपने नेटिव में, अपने नेटिव क्लाइमेट में, अपनी मातृभूमि जो है मेरी, वहाँ पर रहकर जो मैंने दिन बिताए थे खुशी वाले, मैं उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तुम्हारे लिए एक पोइट्री डेडिकेट करना चाहती हूँ। देखिए ये यहाँ पर poetic device है इमेजरी, कि tree form rising before the speaker's inner vision add to the nostalgia, कि जो पास्ट उसने बिताया है ना, जो पहले जो बीत गई हैं यादें, उनका कनेक्शन यहाँ पर दिखा रहा है। तो हमारे सामने एक इमेज बनकर आ रही है कि कितने प्यारा प्यारा टाइम जो है वो उसने इंडिया में बिताया था। आगे देखिए, therefore I fain would consecrate a lay, lay poetry से आप समझ एक Poem समझ लीजिए आप ले, ठीक है। वैसे तो इसको मैं और एक्सप्लेन अगर करूं तो ये एक तरह से नाम है Poem का। तो therefore I fain, okay, fain means willingly, gladly, बहुत खुशी से। Therefore I fain would consecrate का मतलब होता है डेडिकेट करना, कि मैं इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तुम्हें एक Poem डेडिकेट करना चाहती हूँ। अनटू दाई ऑनर, तुम्हारे सम्मान में, tree beloved of those who now in blessed sleep, और उनको भी मतलब ब्लेस जो है उन बिलव्ड को भी आ, साथ में रखना चाहती हूँ जो इस समय जो है ब्लेस्ड स्लीप, इसका मतलब जो इस समय जो है वो गहरी नींद में सो चुके हैं, यानी दुनिया में नहीं है। फॉर ए, ए का मीन्स यस, है ना, यानी अपनी हामी भरते हुए। Repose dearer than life to me, वो जो गहरी नींद में सो गए लेकिन मुझे मेरी जान से भी ज़्यादा प्यारे हैं, मुझे मेरी ज़िंदगी से भी ज़्यादा प्यारे हैं। अलास वर दे, कि एक आहा भरते हुए कहती है वर दे कि थे वो अब नहीं है, यानी तुम्हारे साथ हमने, मैंने और मेरे भाई बहनों ने बहुत अच्छा टाइम बिताया है और उस टाइम को याद करते हुए, उस हैप्पी डेज को याद करते हुए, उन अच्छे दिनों को याद करते हुए मैं तुम्हें एक Poem डेडिकेट करना चाहती हूँ। आगे देखिए poetic device देखेंगे हम यहाँ पे हाइपरबोले है, क्योंकि द पोइट यूजेस हाइपरबोले जब वो ये कहता है ना, कंपेयर करता है कि डियरर देन लाइफ, तो यहाँ पर बढ़ा चढ़ा के ही बोला है, अपनी ज़िंदगी से भी ज़्यादा प्यारे, है ना, तो ये हाइपरबोले हो गया। मेस्ट इट मीन्स आर्केइक है ये, यहाँ मे और माइट से यूज, uh, से रिलेट करता है word. Thou is also an archaic word. Be numbered when my days are done, मैं तुम्हारे लिए Poem लिखना चाहती हूँ। और देखिए यहाँ पे राइटिंग की बात करी है, अब Poem पोइट ने लिखी, पोइटेस ने लिखी, पोइटेस आज हमारे बीच नहीं है बट Poem तो है, और Poem के थ्रू ही हम उस Casuarina Tree को याद कर रहे हैं कि कह रहे दिन चले जाएँगे मेरे, मैं इस दुनिया से चली जाऊँगी, मेरे दिन चले जाएँगे विद डेथलेस ट्री, लेकिन तुम जो है वो अमर हो जाओगे, डेथलेस। तुम्हारा, तुम्हारे लिए मैं लिख दूँगी ना तो तुम डेथलेस हो जाओगे, ऐसे हो जाओगे जैसे बोरोडेल घाटी है, ये बोरोडेल ये इंग्लैंड के अंदर एक घाटी है जहाँ पर जो पेड़ पौधे उगते हैं उनके ऊपर बहुत सारे पोइट्स जो है पोइट्री लिखा करते हैं, ऐसा सुना है हमने। तो तुम इस तरह से अमर हो जाओगे जैसे कि बोरोडेल की जो घाटियाँ हैं वहाँ पर जो पेड़ हैं पौधे हैं उनके जैसे। Under whose awful branches lingered pale fear trembling hope death and skeleton, कि वहाँ तुम्हें कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी दुनिया जो है ख़त्म हो जाएगी, सब चीज़ें जो है वो ख़त्म हो जाएगी, लेकिन पोइट्री जो है वो पढ़ी जाएगी, सुनी जाएगी और तुम्हें लोग याद करेंगे। तो मैं तुम्हें डेडिकेट करना चाहती हूँ Casuarina Tree. Here is personification. The poet personifies fear, hope, death and time as a lingering under the trees branches. कि ये सारी चीज़ें जो है ना तुम्हारे पेड़ के नीचे लटकी मिलेंगी, यानी तुम जीवित रहोगे। पेड़ तो खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि पेड़ जीवित रहेगा, पेड़ की भी उम्र होती है, लेकिन वो पेड़ कैसे जीवित रहेगा? पोइट्री में, Poem के थ्रू। क्लियर है हमारा?
आगे देखिए, and time the shadow and though weak the verse, कि समय के साथ साथ, एंड टाइम द शेडो, समय के साथ साथ, and though weak the verse, कि पोइट्री हो सकता है मेरी कमजोर हो, आज मेरे शब्द जो हैं हो सकता है तुम्हारी खूबसूरती को एक्सप्लेन करने के लिए कम पड़ रहे हो। That would thy beauty feign, thy means your beauty यानी खूबसूरती, है ना, कि हो सकता है कि तुम्हारी ब्यूटी को बहुत अच्छे से मैं एक्सप्रेस नहीं कर पा रही हूँ। ओ feign rehearse may love defend thee from oblivion curse, कि लेकिन ऑब्लिवियन कर्स का मतलब होता है the state of being forgotten और इग्नोर, लेकिन प्यार जो है ना वो बना रहेगा हमेशा, उसे कोई भूला नहीं सकता, क्योंकि मैंने जो तुम्हारे बारे में लिखा है ना इसे कभी भी कोई भूले भटके भी पढ़ेगा तो Casuarina Tree को याद करेगा। देखो यहाँ poetic device है पर्सोनिफिकेशन, टाइम यहाँ पे पर्सोनिफाई किया गया है, the shadow imply its pervasive and inevitable presence. Time के लिए बात की है कि बीत जाता है समय, गुजर जाता है, लेकिन उसको यहाँ पे किस तरीके से बताया है, शेडो की तरह बताया है। मेटाफर भी यहाँ यूज हुआ है, ये ऑब्लिवियन कर्स का मतलब मेटाफर के, अ, लिए यूज हुआ है, क्योंकि क्या कहा है कि फॉरगोटन और इग्नोर्ड ओवर टाइम, कि समय के साथ इग्नोर किया जाएगा ना। तो इस तरीके से हम Poem को तो कंप्लीट कर लिए, लेकिन जो मेन जो हमारी, अ, क्वेश्चन की जो फ्रेमिंग होती है ना वो यहाँ से होती है, अबाउट Poem से, क्योंकि यहाँ से हम रेफरेंस टू दी कंटेक्स्ट जो है उसके पॉइंट्स निकालते हैं, reference to the context, critical appreciation के पॉइंट्स निकालते हैं। यहाँ से हमें अगर पोइट के बारे में कुछ लिखना होता है तो हम निकालते हैं, Poem से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ जाता है तो हम यहाँ से लाइन्स लिखते हैं। तो थोड़ा ध्यान देना है बहुत अच्छे से। देखिए थोड़ा ऑथर के बारे में फॉर्म और थीम और मैसेज है, जरा सा है, ज़्यादा नहीं है। Toru Dutt इस Poem की पोइटेस है, इंडियन पोइट हैं वो, और वो इंग्लिश में, फ्रेंच में, फ्रेंच में, सॉरी, फ्रेंच में और इंग्लिश में लिखा करती थी। नाइनटीन सेंचुरी की पोइट है। She is often considered the first Indian poet to write in English. पहली इंडियन पोइट मानी जाती हैं जो इंग्लिश में लिखती थी। ठीक है, फॉर्म क्या है Casuarina Tree की? Poem 55 लाइंस की है भाई, ओके, और ये 5 स्टेंजाज में डिवाइडेड है, हमने जिस तरीके से की है, और हर स्टेंजा के अंदर ना 11 लाइंस हैं। ठीक है, तो ये इसका फॉर्म है। मेन स्ट्रक्चर क्या है वो ये है A B B A C D D C E E E, इस तरीके से है, 4 4 8 9 10 11, इस तरीके से 11 लाइन है, 4 ये, 4 ये, 3 ये, है ना, इस तरीके से 11 लाइन्स है। मेन थीम क्या है? थीम है मेमोरी, याद, है ना, प्यार, नॉस्टैल्जिया, पावर ऑफ नेचर, सारी चीज़ें आपके सामने अभी आई है, अपने पास्ट को याद करती है, पास्ट मेमोरी पर बेस्ड है ये। मैसेज थीम जैसा है सेम, कि Poem ने बताया है enduring power of memory, deep emotions कैसे कनेक्ट रहते हैं हमारे सराउंडिंग्स के साथ पे। तो ये हमारी Poem के बारे में हो गया। थोड़ा सा Toru Dutt के बारे में भी जानेंगे, क्योंकि अगर पोइट से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा तो पढ़ लेते हैं। देखो ऐसा नहीं है कि इतना सा आपने कर लिया और इससे काम चल जाएगा, लेकिन हाँ आपका 99% काम चल जाएगा, ये मैं आपको गारंटेड कह रही हूँ। क्योंकि आपको ना बाकी सारा का सारा जो भी आप रेफरेंस टू दी कंटेक्स्ट के अंदर समझ रहे हो, अगर आपको ग्रामर अच्छे से आती है ना, सेंटेंस स्ट्रक्चर अच्छे से आता है, तो आपने जो सुन लिया अगर उतना लिख आए तो इस राइटर से रिलेटेड, इस वर्क से रिलेटेड आपका लगभग कंप्लीट हो गया काम। देखिए, इंडियन बंगाली पोइट हैं ये, ट्रांसलेटर भी कहलाती हैं ये, ब्रिटिश इंडिया। ये she wrote in English and French, French के अंदर और इंग्लिश के अंदर इन्होंने लिखा है। वैसे चार लैंग्वेजेस जानती थी ये। She is among the founding figure of Indo Anglian literature. Indo Anglian literature की फाउंडिंग फिगर मानी जाती है। और बहुत छोटी सी उम्र में, देखिए बहुत ही छोटी सी उम्र में एक्सपायर हो गई थी। 56 में तो इनका जन्म हुआ था, 1856 में, और 1877 में एक्सपायर भी हो गई थी। तो बहुत छोटी सी थी ये, इसीलिए इनको जॉन कीट्स के साथ भी रिलेट किया जाता है। She is known for her volume of poetry in English Sita, बहुत अच्छी Poem, बहुत ही अच्छी है, ठीक है, इनके लिए बहुत ज़्यादा जानती है। और ancient ballad and legend of Hindustan, ये जो आप Poem जो इनकी पढ़ते हैं ना, जो, अ, इंडिया को रिप्रेजेंट करती हैं, जो इंडिया से रिलेट करती हैं, वो लगभग इसी कलेक्शन की हैं, ज़्यादातर इसी की है। ये लगभग है ना, ये कहा जाता है कि इनको ट्यूबरक्लोसिस हो गया था और ये सिर्फ 21 साल की उम्र में ही एक्सपायर हो गई थी। तो ये हमारा पूरा कंटेंट कंप्लीट हो गया। अब राइम स्कीम की बात कर लेते हैं हम। तो राइम स्कीम आपको बताया बहुत अच्छा सा फॉर्म है, 11 लाइंस का फॉर्म है और बहुत ही शानदार तरीके से इन्होंने लिखा है। सिर्फ लास्ट वर्ड आपको पढ़ना है और राइम स्कीम निकालनी है, और राइम स्कीम कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बतानी है, तभी पता चलता है भाई कि आप पढ़ रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ गया ना तो लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर कर लीजिए। शेयर किया कीजिए, शेयर करने से और भी लोगों को फ़ायदा होता है। और सब्सक्राइब का बटन तो बस आप देखते ही दबा दीजिए। Thanks for watching.